अगर आप रोज गाड़ी चला कर ओफिस या कहीं और आ जा रहे हैं तो 20 किलो मीटर तक के सफर पर आपको कोई टोल टैक्स नहीं देना होगा यह फायदा मिलेगा लेकिन Terms and Conditions के साथ शर्त है कि आपकी गाड़ी Global Navigation Satellite System से less होनी चाहिए केंदर सरकार ने नोटिफिकेशन जारी करके यह एलान किया है कि Global Navigation Satellite System यानि GNSS से less private car मालिकों को हर दिन National Highway और Expressway पर 20 किलो मीटर तक का सफर टैक्स फ्री रहेगा यानि हर दिन 20 किलो मीटर की यात्रा के लिए उन्हें कोई टोल टैक्स नहीं देना होगा दरसल केंदरिय परिवहन मंतरी नितन गटकरी ने आम चुनाव से पहले टोल टैक्स कलेक्शन के लिए सैटलाइट बेस सिस्टम की घोशना की थी और फिर पाइलिट प्रोजेक्ट के तौर पर करनाटक और हरियाना में दो जगों उपर इसे इंस्टॉल किया जा चुका है जी एनसेस बेस इलेक्ट्रोनिक टोल कलेक्शन सिस्टम में टोल बूत की जरूरत ही नहीं पड़ती गाड़ी से रोस्ते की जैने वाली अदूरी के हिसाब से टैक्स उसूलने का प्रोविशन होता है नोटिफिकेशन के मुताबिक नैशनल परमिट रखने वाले बाहनों के अलावा वाहनों का ड्राइवर मालिक जो एनेच यानी राश्ट्री राजमार्ग, पुल, बाइपास या सुरंग का इस्तमाल करते हैं उसे GNSS आधारित यूजर टोल केलेक्शन सिस्टम के तहत एक दिन में कुल 20 किलोमेटर की यातरा तक कोई चार्ज नहीं देना होगा इस से ज्यादा का डिस्टिंस होने पर टैक्स देना पड़ेगा फिलहाल GNSS बेस टोल केलेक्शन सिस्टम को NH275, बांगलूरू मैसूर सेक्शन और हर्याना में NH709 के पानिपत हिसार सेक्शन पर इंस्टॉल किया गया है क्या आपने अभीता के सिस्टम का इस्तमाल किया है? हमें कॉमेंट करके बताएं आपके काम की ऐसी और जानकारी के लिए एन्टीमिफ प्रॉफिट हिंदी को जरूर सब्सक्राइब करें